नमस्कार, NAGPur_HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं NAGPUR की विविध हलचल पर।
आज आज़ादी के अमृत महोत्सव और नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती के अवसर पर वार्ड 19 बजेरिया क्षेत्र में एम्प्रेस मॉल के सामने महाराष्ट्र कपड़ा निगम द्वारा मनपा को प्रदान किए गए वंदे मातरम उद्यान का भूमि पूजन होगा। एक लाख बीस हजार वर्ग मीटर क्षेत्र में फैले इस उद्यान में भारतीय सशस्त्र सेनाओं में परमवीर चक्र से नवाजे गए सभी सैनिकों और अफसरों की स्मृति में स्थापित किया जा रहा है। कारगिल युद्ध के हीरो परमवीर चक्र विजेता सूबेदार मेजर योगेंद्र सिंह यादव की मौजूदगी में आज शाम 6 बजे एम्प्रेस सिटी मॉल के सामने वंदे मातरम उद्यान का शिलान्यास समारोह होगा। महापौर दयाशंकर तिवारी ने एक संवाददाता सम्मेलन में कहा कि केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि होंगे। इसके अलावा राज्य के ऊर्जा मंत्री और NAGPUR जिले के पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल भी अतिथियों के तौर पर शामिल होंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में उप महापौर मनीषा धावड़े, स्थायी समिति के अध्यक्ष प्रकाश भोयर, सत्तारूढ़ दल के नेता अविनाश ठाकरे, महिला एवं बाल कल्याण समिति की अध्यक्षा दिव्या धुर्डे और पार्क अधीक्षक अमोल चौर पगार उपस्थित थे। वंदे मातरम उद्यान में शहीदों के सिरेमिक म्यूरल स्थापित किए जाएंगे। NAGPUR महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने गुरुवार को 7 दुकानों और प्रतिष्ठानों के खिलाफ कार्रवाई की और 60,000 रुपए का जुर्माना वसूल किया। एनडीएस दस्ते ने धरमपेठ जोन के अंतर्गत कैनल रोड स्थित हिमांशु गोयंका के खिलाफ अपने दुकान का कचरा नाले के पास डालने की वजह से कार्रवाई की और उनसे 20,000 रुपए का जुर्माना वसूला। इसी तरह माउंट रोड सदर स्थित आर्या रेस्टोरेंट और सांझा चुल्ला बार एंड रेस्टोरेंट के खिलाफ सड़क पर कचरा डालने की वजह से कार्रवाई की गई और दोनों प्रतिष्ठानों से कुल मिलाकर 15,000 रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। इसी तरह हनुमान नगर जोन के अंतर्गत गणेश नगर नंदनवन स्थित एजुकेशन हब ट्यूशन क्लासेस के खिलाफ कोविड प्रोटोकॉल का उल्लंघन करने पर कार्रवाई की गई और संचालक से 5,000 रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। धंतोली जोन के अंतर्गत कॉटन मार्केट में नारायण सेल्स के खिलाफ कोविड नियमों का उल्लंघन करने पर कार्रवाई की गई और 5,000 रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। इसी तरह गांधीबाग जोन के अंतर्गत बड़कस चौक महाल में सत्यम गारमेंट्स के खिलाफ अतिक्रमण करने पर कार्रवाई की गई और 10,000 रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। महामेट्रो की सीताबर्डी इंटरचेंज से प्रजापति नगर मेट्रो स्टेशन के बीच मेट्रो ट्रेन का टेस्ट रन हाल ही में सफलतापूर्वक पूरा हुआ है। शीघ्र ही इस लाइन पर मेट्रो ट्रेन का संचालन प्रारंभ होगा और इसका लाभ सभी वर्ग के यात्रियों को मिलेगा। मेट्रो ट्रेन की सुविधाएं और स्टेशन संबंधी विस्तृत जानकारी देने के उद्देश्य से महामेट्रो द्वारा विविध स्थानों पर मेट्रो संवाद का आयोजन किया जा रहा है।
इसी श्रृंखला में डागा स्मृति महिला हॉस्पिटल में स्टाफ, रोगी और उनके परिजनों की उपस्थिति में मेट्रो संवाद का आयोजन किया गया। हॉस्पिटल की अधीक्षिका डॉक्टर सीमा पारवेकर ने संवाद में कहा, अस्पताल में आने और जाने वाले मरीजों, उनके रिश्तेदार और अस्पताल के स्टाफ के लिए मेट्रो ट्रेन की सेवा सबसे बेहतर और सुविधाजनक होगी। उन्होंने कहा कि अस्पताल आने वाले अधिकतर मरीज आर्थिक दृष्टिकोण से कमजोर होते हैं। गर्भवती महिलाएं और शिशुओं को अस्पताल लेकर आने और जाने में मेट्रो काफ़ी सुविधाजनक और सुरक्षित साबित होगी। डागा अस्पताल की परिचारिकाओं की टीम से भी मेट्रो के अधिकारियों की चर्चा हुई। Nagpur के विभिन्न हिस्सों से नियमित रूप से अस्पताल आने वाली कई नर्सों और डॉक्टरों ने मेट्रो सेवा और साथ में कई फीडर सेवाओं की शुरुआत पर संतोष व्यक्त किया। झारखंड राज्य के नवनियुक्त एआईसीसी महासचिव अविनाश पांडे का Nagpur हवाई अड्डे पर पूर्व कैबिनेट मंत्री डॉक्टर अनीस अहमद और बड़ी संख्या में कांग्रेस पार्टी कार्यकर्ताओं द्वारा स्वागत और अभिनंदन किया गया। डॉक्टर अनीस अहमद के साथ एफपीसीसी ट्रेड सेल के चेयरमैन अतुल कोटेचा, दीपक पटेल, किशोर जिचकार, अभिजीत सपकाल, जुल्फिकार भुट्टो, सैयदा निजाम अंसारी, सैयद मुमताज, विजय भामरे, संजय खुले, राज नादर प्रमुख रूप से उपस्थित थे। केंद्रीय वाणिज्य मंत्रालय के डीपीआईआईटी विभाग द्वारा भारत के ई कॉमर्स व्यापार के लिए एक सुव्यवस्थित नीति बनाए जाने के संदर्भ में Confederation of All India Traders CAT ने देश के व्यापार से जुड़े कुछ संगठनों के साथ नई दिल्ली में एक राष्ट्रीय ई कॉमर्स कॉन्क्लेव का आयोजन किया, जिसमें देश भर के प्रमुख व्यापारी संगठनों, विभिन्न क्षेत्रों में काम करने वाली ई कॉमर्स कंपनियों, ट्रांसपोर्टरों एवं उपभोक्ताओं ने भाग लिया। कॉन्फ्रेंस प्रत्यक्ष एवं ऑनलाइन दोनों तरीकों से आयोजित की गई। कॉन्फ्रेंस में सर्वसम्मति से पारित एक प्रस्ताव में देश में एक सुगठित ई कॉमर्स नीति एवं ई कॉमर्स व्यापार की मॉनिटरिंग के लिए एक सुदृढ़ रेगुलेटरी अथॉरिटी गठित करने का सुझाव देते हुए जल्द से जल्द एक ई कॉमर्स नीति घोषित करने की मांग की गई। कैट सहित इस कार्यक्रम को इंडिया सेलुलर एवं electronics association, all India mobile retailers association, all India consumer products distributors federation, all India transport welfare association, national restaurants association of India, all India transport welfare association, all India jewellers एवं goldsmith federation, computer media dealers association, MSME development forum, federation of Indian small and micro enterprises, Indian direct selling association ने संयुक्त रूप से ई कॉमर्स में काम करने के लिए एक स्पेशल टास्क फोर्स का गठन किया। वहीं कॉन्फ्रेंस ने एक सर्वसम्मत प्रस्ताव में दिल्ली डिक्लेरेशन भी जारी किया। मंडल रेल प्रबंधक मनिंदर उप्पल के नेतृत्व में दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे Nagpur मंडल द्वारा माल लदान के क्षेत्र में अपने शानदार प्रदर्शन को जारी रखते हुए जनवरी 2022 में शून्य दशमलव बयानबे मिलियन टन माल लदान किया गया है, जिसके फलस्वरूप पचहत्तर दशमलव छियानवे करोड़ रुपए की आय हुई, जो कि पिछले वर्ष की इसी अवधि की तुलना में क्रमशः उन्नीस दशमलव अड़तालीस प्रतिशत तथा बावन दशमलव अड़तीस प्रतिशत अधिक माल लदान और आय है। इसके अलावा इस महीने पार्सल लदान के अंतर्गत 1 जनवरी से 31 जनवरी तक कुल एक हज़ार दो सौ तिरपन टन पार्सल की लोडिंग हुई, जिससे छब्बीस दशमलव चौहत्तर लाख रुपए की आय हुई। टिकट चेकिंग क्षेत्र में भी शानदार प्रदर्शन को जारी रखते हुए जनवरी 2022 माह में विभिन्न गाड़ियों तथा रेलवे स्टेशनों में चलाए गए टिकट जांच अभियानों के अंतर्गत बिना टिकट, अनियमित यात्रा, बिना माल बुक किए गए लगेज तथा बिना मास्क के सफर करने के अड़तालीस हज़ार चार सौ बीस मामले दर्ज किए गए और कुल मिलाकर दो करोड़ पैंतालीस लाख रुपए का जुर्माना वसूल किया गया, जो मुख्यालय द्वारा जनवरी महीने के लिए निर्धारित लक्ष्य से एक सौ चार दशमलव तैंतीस प्रतिशत अधिक आय है। नगर की सुप्रसिद्ध सामाजिक तथा सांस्कृतिक संस्था ज्येष्ठ मित्र मंडल के तत्वावधान में फेसबुक व यूट्यूब पर बातें फिल्मों की कार्यक्रम का सफलतापूर्वक आयोजन किया गया। सर्वप्रथम प्रार्थना गीत ए मालिक तेरे बंदे हम वीडियो रिकॉर्डिंग के साथ मंडल द्वारा पूर्व में किए गए कार्यों के फोटोग्राफ दिखाए गए। इसके पश्चात मंडल की महिला प्रमुख व कुशल मंच संचालिका संगीता दलवानी का आगमन हुआ व उन्होंने अध्यक्ष से अतिथियों का स्वागत करने हेतु आग्रह किया। मंडल के अध्यक्ष अर्जुन दास आहूजा द्वारा प्रमुख वक्ता डॉक्टर मनोज सालपेकर व अमेरिका से पधारे प्रमुख अतिथि मोहन के सोनी दोनों का हार्दिक स्वागत करते हुए मंडल के कार्यों और विविध पहलुओं के बारे में संक्षिप्त जानकारी दी। कार्यक्रम के प्रमुख वक्ता डॉक्टर मनोज सालपेकर का परिचय मंडल के सहसचिव रमेश सचदेव द्वारा दिया गया। परिचय के पश्चात अंतर्राष्ट्रीय स्तर के कार्यक्रम संचालक व motivational speaker doctor Manoj Salpekar द्वारा भारतीय फिल्मों के अनमोल सितारे दिलीप कुमार, राज कपूर व देवानंद के जीवन पर व उनके फिल्मी सफर पर प्रकाश डाला व तीनों की अनगिनत बातों का सुंदर वर्णन किया। बातें फिल्मों की यह केवल मनोरंजन कार्यक्रम ही नहीं, बल्कि नैतिकता का पाठ पढ़ाने और सामाजिक दायित्व का निर्वहन करने वाला भी एक अनोखा कार्यक्रम है। जानलेवा बीमारी कैंसर का खतरा तेजी से बढ़ता जा रहा है। हाल ही में कोरोना लहर आई, बड़ी संख्या में जाने गई, लेकिन वैक्सीन भी जल्द आ गई। कैंसर के क्षेत्र में निरंतर सेवारत समाजसेवी नरेंद्र सतीजा के अनुसार कोरोना से कई गुना खतरनाक बीमारी कैंसर है और अभी तक इसका कोई ठोस इलाज नहीं मिल पाया है। हर वर्ष पूरे विश्व में 4 फरवरी को कैंसर जागरूकता दिवस मनाया जाता है और इसके अलावा हमारे देश में 7 नवंबर को जागरूकता दिवस मनाया जाता है, जबकि विश्व में जून माह के प्रथम रविवार को कैंसर सर्वाइवर डे मनाने की परंपरा है। बेशक इन आयोजनों का उद्देश्य कैंसर के प्रति जागरूकता लाना है, लेकिन अब भी लोगों को इस बारे में जानकारी प्रदान करना अत्यंत आवश्यक है। विशेष रूप से सरकार की ओर से इस क्षेत्र में पहल करना जरूरी है। दरअसल इसके लिए अलग से कैंसर मंत्रालय बनाया जाए अथवा स्वास्थ्य मंत्रालय में विशेष कैंसर विभाग होना चाहिए, जिसमें केवल कैंसर से जुड़े काम हो। अगर हम जागरूक रहे तो निश्चित रूप से कैंसर से बचा जा सकता है। प्रशासन में अब भी कोरोना महामारी को लेकर पर्याप्त गंभीरता नहीं है, सतीजा ने कहा।
हाल ही में Nagpur शहर जिला कांग्रेस कमेटी की बैठक देवड़िया कांग्रेस भवन में हुई। बैठक की अध्यक्षता शहर अध्यक्ष एवं विधायक विकास ठाकरे ने की। बैठक में पिछली बैठक की रिपोर्ट को सर्वसम्मति से मंजूरी दी गई। बैठक में Nagpur महानगर पालिका द्वारा घोषित वार्ड संरचना पर चर्चा की गई। Nagpur शहर के वार्डों की संरचना को लेकर यदि कोई आपत्ति है तो मनपा आयुक्त से शिकायत करे और एक प्रति शहर कांग्रेस कमेटी को रिपोर्ट करने का निर्णय लिया गया। आगामी मनपा चुनाव जीतने के लिए प्रदेश कांग्रेस कमेटी के आदेशानुसार प्रत्येक बूथ पर एक पुरुष और एक महिला की सदस्यता मुख्य नामांकनकर्ता के माध्यम से दर्ज की जानी चाहिए। 6 फरवरी से शहर के तमाम कांग्रेस पदाधिकारी Nagpur के सभी वार्ड में बड़े पैमाने पर डिजिटल सदस्यता अभियान में सक्रिय रूप से भाग लेंगे और अधिकतम डिजिटल सदस्यता लेने वालों को मनपा चुनाव में टिकट देने में प्राथमिकता मिलेगी। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के महासचिव और झारखंड के प्रभारी अविनाश पांडे के पहली बार Nagpur पहुंचने पर उनका शहर कांग्रेस कमेटी की ओर से सत्कार किया गया। सत्कार के उत्तर में अविनाश पांडे ने कहा कि यह कांग्रेस भवन मेरे लिए मंदिर के समान है। आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर तटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांचपावली और प्रगति हॉल दिगोरी में उपलब्ध है।
हाल ही में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने लोकसभा में वित्त वर्ष 2022-23 के लिए बजट पेश किया था। चौथी बार केंद्रीय बजट पेश करते हुए उन्होंने कहा था कि भारत की अर्थव्यवस्था तेजी से मजबूत हो रही है, लेकिन सामान्य लोगों को ये बात रास नहीं आई। उनका पिटारा खुलता रहा और आम आदमी के हाथ केवल निराशा ही लगी। इनकम टैक्स में कमी की आस लगाए वेतन भोगी लोग हैरान रह गए, तो राहत की उम्मीद लगाए आम आदमी और छोटे व्यापारी भी परेशान हो गए। भाजपा भले ही इसे आम आदमी का बजट कह रही है, लेकिन विपक्ष सरकार को कोसने में लगा है। मोदी सरकार की आर्थिक नीतियों का खामियाजा जनता को भी भुगतना पड़ रहा है। परिणाम स्वरूप उपभोग खर्च में भी काफी गिरावट आई है। पीएम किसान सम्मान निधि के तहत देश के करोड़ों किसानों को सालाना छह हजार रुपए की सहायता राशि देने के निर्णय में सरकार ने कोई बदलाव नहीं किया है। वहीं Nagpur शहर के व्यापारी संगठनों के प्रतिनिधियों ने भी बजट पर अपनी प्रतिक्रिया दी है। किसी ने सराहना की है तो किसी ने आम आदमी और छोटे व्यापारी वंचित होने पर चिंता जताई है।
रेलवे प्रशासन द्वारा यात्रियों की बेहतर यात्रा सुविधा हेतु गोंदिया कटंगी गोंदिया के मध्य चल रही स्पेशल ट्रेन के परिचालन संशोधन किया जा रहा है। ये संशोधन 5 फरवरी 2022 से चलने वाली गाड़ी संख्या शून्य सात आठ शून्य तीन, शून्य सात आठ शून्य सात गोंदिया कटंगी पैसेंजर स्पेशल में लागू होगा। गाड़ी संख्या शून्य सात आठ शून्य तीन गोंदिया कटंगी पैसेंजर स्पेशल प्रतिदिन गोंदिया से सुबह साढ़े आठ बजे रवाना होगी तथा कटंगी सुबह ग्यारह बजे पहुंचेगी। इसी प्रकार गाड़ी संख्या शून्य सात आठ शून्य चार कटंगी गोंदिया पैसेंजर स्पेशल प्रतिदिन कटंगी से सुबह सवा ग्यारह बजे रवाना होगी और पौने दो बजे गोंदिया पहुंचेगी। खरबी रोड स्थित साई बाबा नगर परिसर में हाल ही में प्रमुख अतिथियों की उपस्थिति में थ्री स्टार कॉन्वेंट का शुभारंभ हुआ। प्रमुख अतिथियों में विधायक कृष्णा खोपड़े, विधायक टेकचंद सावरकर, शिवसेना नेता किशोर कुमेरिया, पुष्पा गायधने, निकेश कातुरे, सुभाष गुजरकर, सतीश आमदरे, श्रीकांत सांबारे, आशीष कलंबे, नीलेश करने आदि गणमान्य व्यक्तियों का समावेश था। विधायकगण कृष्णा खोपड़े एवं टेकचंद सावरकर ने अपने भाषण में कहा कि श्रीकांत सांबारे के सामाजिक शैक्षणिक कार्य में किसी भी प्रकार की सरकारी मदद की आवश्यकता पड़ने पर उसे जल्द ही पूरा किया जाएगा। इस अवसर पर अभिभावक गण भी बड़ी संख्या में उपस्थित थे। शुभारंभ के अवसर पर अभिभावकों ने अपने बच्चों का एडमिशन भी करवाया। प्रतिष्ठान की ओर से अतिथियों की छत्रपति शिवाजी महाराज पर आधारित कला शिल्प भेंट स्वरूप प्रदान किए गए और उनका सत्कार किया गया। भेंट कला शिल्प का निर्माण अभय घुसे ने किया था। हाल ही में पंडित बच्छराज व्यास चौक महाल में स्थित पूर्व विधायक गिरीश व्यास के जनसंपर्क कार्यालय में भारत के वर्ष 2022 के बजट का प्रसारण हुआ। अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण ने आत्मनिर्भर भारत का बजट 2022 का प्रस्तुतिकरण आम जनता के समक्ष किया। इस बजट के सीधे प्रसारण को एक बड़े एलईडी स्क्रीन के माध्यम से दिखाया गया है। इस अवसर पर भारतीय जनता पार्टी के व्यापारी आघाड़ी के पदाधिकारी, कार्यकर्ता व स्थानीय व्यापारी बंधुओं ने एक साथ एकत्रित होकर बजट की घोषणा को आत्मसात किया। बजट घोषित होने के बाद व्यापारी वर्ग में खुशी का माहौल देखा गया। व्यापारियों ने बजट को सकारात्मक और संतुलित बताया और उन्होंने कहा कि ये बजट आत्मनिर्भर भारत की ओर से एक उत्कृष्ट पहल करने वाला बजट है। इस सीधे प्रसारण कार्यक्रम में पूर्व विधायक गिरीश व्यास सह रामावतार अग्रवाल, भाजपा Nagpur शहर उपाध्यक्ष जयप्रकाश पारेख, भाजपा व्यापारी आघाड़ी Nagpur अध्यक्ष संजय वाधवानी, प्रधानमंत्री मुद्रा लोन योजना Nagpur अध्यक्ष राकेश गांधी, अशोक शहनीवाल, राजेश मुनियार, रितेश हसोड़िया, प्रकाश डागा, तुलसी गिडवानी, गुलशन सहगल, राजू धापसे, किशोर राठौड़, श्याम बजाज, संतोष, कौशल जायसवाल, पंकज अग्रवाल, सचिन बुंदेले, राजेश अडियेचा आदि पदाधिकारी एवं कार्यकर्तागण तथा व्यापारी उपस्थित थे।
आज़ादी के अमृत महोत्सव के पावन पर्व पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पचहत्तर करोड़ सूर्य नमस्कार महायज्ञ में विश्व मांगल्य सभा अपना योगदान देने जा रही है। सात फरवरी को रथ सप्तमी या सूर्य सप्तमी के शुभ मुहूर्त तक सूर्य नमस्कार करके समस्त महिलाएं अपने परिवार के साथ इस महायज्ञ में अपना सहभाग लेगी। विश्व मांगल्य सभा का संकल्प है कि देश के 21 प्रांतों से 375 स्थानों से 1650 विश्व मांगल्य सभा की स्वयंसेवी कार्यकर्ताओं के माध्यम से 21 लाख से भी अधिक सूर्य नमस्कार का आयोजन किया जा रहा है। इस यज्ञ में सम्मिलित होकर अपनी समिधा अर्पण करें, ऐसा आह्वान विश्व मांगल्य सभा के अखिल भारतीय संगठन प्रमुख डॉक्टर वृशाली जोशी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया है। इस आयोजन की विशेषता ये है कि देश के शक्ति केंद्र जैसे मां अहिल्याबाई होलकर का किला माहेश्वर मध्य प्रदेश, रानी चेन्नम्मा का स्थान कित्तूर कर्नाटक, रानी लक्ष्मीबाई झांसी बुंदेलखंड उत्तर प्रदेश, जीजामाता का जन्मस्थान सिंदखेड़ राजा विदर्भ महाराष्ट्र, छत्रपति शिवाजी महाराज की राजधानी रायगढ़ महाराष्ट्र, स्वातंत्र्यवीर सावरकर का जन्मस्थान भगुर महाराष्ट्र आदि अनेक स्थानों पर तथा सभी महानदियों के पावन तटों पर जाकर विश्व मांगल्य सभा की सदस्य सूर्य नमस्कार के आयोजन करेगी और राष्ट्र शक्ति के जागरण में अपना योगदान देगी। हाल ही में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की पुण्यतिथि के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जनता से मन की बात का कार्यक्रम का आयोजन हसनबाग चौक कामगार चौक में भारतीय जनता पार्टी कामगार आघाड़ी Nagpur महानगर द्वारा किया गया। इस कार्यक्रम में सर्वप्रथम राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर कार्यक्रम की शुरुआत की गई। इस अवसर पर असंगठित कामगारों के लिए मुफ्त ई श्रम कार्ड शिविर का आयोजन किया गया। साथ ही माउली ऑनलाइन सेवा केंद्र हसनबाग चौक में कॉमन सर्विस सेंटर का उद्घाटन किया गया। इस केंद्र से भाजपा कामगार आघाड़ी कामगारों के लिए सभी योजना का आयोजन करेंगे। सैकड़ों कामगारों ने इस शिविर का लाभ उठाया। इस कार्यक्रम में मुख्य रूप से विधायक कृष्णा खोपड़े, सत्ता पक्ष नेता अविनाश ठाकरे, भाजपा कामगार आघाड़ी विदर्भ संयोजक जयसिंह कछवा, भाजपा कामगार आघाड़ी महाराष्ट्र राज्य के सदस्य प्रमोद डीमोले, महिला आघाड़ी अध्यक्षा नीता ठाकरे, महामंत्री निकिता पराये, संपर्क महामंत्री वर्षा पकड़े, महिला आघाड़ी अध्यक्षा मध्य Nagpur रेखा निमजे, भाजपा कामगार आघाड़ी शहर अध्यक्ष भास्कर पराते, पूर्व नगर सेवक नरेंद्र लांजेवार, कामगार आघाड़ी मंडल अध्यक्ष राजेश बोकड़े, उपाध्यक्ष भाजपा कामगार आघाड़ी Nagpur महानगर रजत पराते और कामगार आघाड़ी के सभी कार्यकर्ता और पदाधिकारीगण उपस्थित थे। वेद काउंसिल के जनरल सेक्रेटरी सीए वरुण विजयवर्गीय ने कहा कि केंद्रीय बजट 2022-23 स्पष्ट रूप से मुद्रा के डिजिटलीकरण, कौशल और आजीविका और इसी तरह की अन्य घोषणाओं जैसे ई विद्या डिजिटल विश्वविद्यालय, ई पासपोर्ट आदि पर जोर देने के साथ साथ बुनियादी ढांचे के विकास पर सरकार के जोर को दर्शाता है।
घरेलू उद्योगों से अड़सठ प्रतिशत रक्षा आवश्यकता की खरीद और अन्य क्षेत्रों के लिए भी सीमा शुल्क दर में उपयुक्त परिवर्तन करके मेक इन इंडिया पहल को बूस्टर डोज दिया गया। सेज कानून में बदलाव हेतु बहुत ही महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए। बंधुआ भंडारण योजना के मद्देनजर भी महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं। डिजिटल संपत्ति के विषय पर भी बहुप्रतीक्षित स्पष्टता प्रदान की गई। अंत में विदर्भ और देश के अन्य पिछड़े क्षेत्रों के आर्थिक विकास के दृष्टिकोण से भी केंद्र सरकार कई योजनाएं अमल में ला रही है। Nagpur जैसे टीयर टू और टीयर थ्री शहरों को विकास और यहाँ के प्रकल्पों और निर्माण कार्यों के लिए उच्च स्तरीय समिति गठित करना सरकार की दूरदर्शिता पर प्रकाश डालता है। मनपा में हुए स्टेशनरी घोटाले में उस समय अजीबोगरीब मोड़ आ गया जब आर्थिक अपराध विभाग ने पूरा मामला उजागर करने वाले स्टोर कीपर प्रभारी प्रशांत भातकुलकर को गिरफ्तार किए जाने की जानकारी दी। उल्लेखनीय है कि स्टेशनरी घोटाले में स्वास्थ्य विभाग के वैद्यकीय अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने सदर पुलिस थाने में शिकायत दर्ज कराई थी। इसमें उन्होंने बताया था कि स्टोर कीपर प्रभारी प्रशांत भातकुलकर ने ही स्टेशनरी सप्लाई में कुछ धांधली होने की जानकारी दी थी। चिलकर द्वारा भले ही भातकुलकर द्वारा धांधली उजागर किए जाने का हवाला दिया जा रहा हो, लेकिन अब सत्य कुछ अलग ही होने की संभावना जताई जा रही है। सदर पुलिस द्वारा इकोनॉमी ऑफिस विंग को जांच हस्तांतरित होने के बाद ये पहली गिरफ्तारी है, जिससे अब निकट भविष्य में कई अधिकारियों और कर्मचारियों पर भी गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। सूत्रों के अनुसार मामले की जांच करते हुए सदर पुलिस ने स्टोर के कंप्यूटर से हार्ड डिस्क और संबंधित कर्मचारियों के मोबाइल आदि जब्ती की थी। माना जा रहा है कि इन्हीं सबूतों को खंगालने और उनकी जांच करने के बाद पुलिस की ओर से अब आगे की कार्रवाई को अंजाम दिया जा रहा है। हर रोज सुबह से लेकर शाम तक जिंदगी की भागम भाग में हर कोई उलझा है। हर आदमी इसमें इतना बिजी है कि वह खुद को रिफ्रेश करने के लिए चेंज चाहता है। उबाऊ माहौल से दूर वह ऐसे स्थान पर जाना चाहता है कि जहां उसे सुकून मिल सके। चेंज के लिए जंगल सफारी का हर किसी को बेसब्री से इंतजार रहता है। आज की भागदौड़ भरी जिंदगी में कुछ पल फुर्सत के गुजारने की मानसिकता बढ़ने के कारण जंगल टूरिज्म वन्यजीव प्रेमियों की सबसे बड़ी चाहत बन गया है। अब नियमित रूप से लोग वन्य पर्यटन को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना रहे हैं। शहर की आपाधापी, कोलाहल, चिल्लपों से दूर नितांत शांत, आकर्षक जंगल टूरिज्म के प्रति अब लोगों का रुझान चरम पर है। ऑरेंज सिटी के आसपास कोई बड़ा पर्यटन स्थल नहीं है, लेकिन पिछले कुछ सालों में जंगल टूरिज्म का आकर्षण काफी बढ़ गया है। टाइगर कैपिटल के नाम से पहचाने जाने वाले ऑरेंज सिटी से मात्र 60 किलोमीटर दूर उमरेड कारंडला सेंचुरी में हाल ही में शुरू हुआ कारंडला फार्म एंड रिजॉर्ट जंगल टूरिज्म को नए आयाम दे रहा है। जंगल टूरिज्म की एक नई परिभाषा गढ़ने को आतुर ये एक नायाब रिजॉर्ट है। कोरोना महामारी के संबंध में महाराष्ट्र में पिछले दिनों लागू किए गए प्रतिबंधों में से कुछ प्रतिबंधों में महाराष्ट्र सरकार द्वारा 1 फरवरी से नोटिफिकेशन जारी कर ढील दी गई है।
इसी संदर्भ में Nagpur महानगर पालिका के आयुक्त राधाकृष्णन बी ने मनपा की शहरी सीमा तक तथा जिलाधिकारी आर विमला ने जिले के ग्रामीण क्षेत्रों में कुछ प्रतिबंधों में ढील देने के आदेश जारी किए हैं। जिलाधिकारी आर विमला तथा मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी द्वारा जारी किए गए आदेश के अनुसार जिले के सभी राष्ट्रीय उद्यान और सफारी निर्धारित समय अनुसार ऑनलाइन टिकटों के साथ खुले रहेंगे। सभी दर्शनीय स्थल जिन्हें देखने के लिए टिकट लेना होता है, वे भी निर्धारित समय के अनुसार खुले रहेंगे, किंतु यह वैक्सीन के दोनों डोज ले चुके नागरिकों को ही प्रवेश दिया जाएगा। किसी भी समय पर 100 नागरिक अथवा 50 प्रतिशत क्षमता में से जो भी संख्या छोटी होगी, उतनी ही संख्या में व्यक्तियों को प्रवेश करने की अनुमति होगी। स्पा भी 50 प्रतिशत क्षमता से खुले रहेंगे। ब्यूटी सैलून व हेयर कटिंग सैलून के लिए वर्तमान में लगाए गए प्रतिबंधात्मक नियम लागू रहेंगे। अंतिम संस्कार में उपस्थित रहने वाले व्यक्तियों की संख्या अब सीमित नहीं होगी।
तो NAGPur_HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।